Subscribe नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे? Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी नारियल से बनने वाली बहुत ही आसान सी मिठाई की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। इस मिठाई को मैं सिर्फ दो ही चीज़ों से बनाकर आपको दिखाऊंगी। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, मेरा आप सभी से निवेदन है, यदि आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हों तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो आइए देखते हैं इस टेस्टी और हेल्दी मिठाई को आज हम कैसे बनाएंगे। इस टेस्टी और हेल्दी मिठाई को बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो सूखे नारियल को पहले से ही ग्रेट कर लिया था। अब इसे हम कढ़ाई में डालकर ड्राई रोस्ट कर लेंगे। इसे रोस्ट करते समय हमें घी या तेल की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, क्योंकि नारियल में पहले से काफ़ी सारा तेल होता है, तो हमें यहाँ पर एक्स्ट्रा घी या तेल डालने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी बिल्कुल भी इस मिठाई को बनाते समय। अब इसे हम धीमी आंच में बराबर चलाते हुए हल्का सा गुलाबी कलर आने तक रोस्ट कर लेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं रोस्ट करना, बस हल्का सा गुलाबी कलर आने तक ही हमें इसे रोस्ट करना है। अगर आप चाहें तो इस मिठाई को फ्रेश नारियल या फिर नारियल के बुरादे से भी बना सकते हैं। नारियल को हमने अच्छे से रोस्ट कर लिया है, गैस को ऑफ कर देंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कंडेंस मिल्क। मिठाई को मीठा करने के लिए कंडेंस मिल्क मार्केट में आपको ईज़िली मिल जाएगा। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। ऑनलाइन परचेज करने का लिंक हमने दे दिया है वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। कंडेंस मिल्क डालने के बाद इसे हम नारियल के साथ में अच्छे से मिला लेंगे। इस मिठाई को बनाते समय ज़रूरी पॉइंट यह है कि जब आप कंडेंस मिल्क को ऐड करें तो आप गैस की फ्लेम को बंद ही रखें। इसे मिलाने के बाद ही हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे। हमने अच्छे से मिला लिया है दोनों चीज़ों को। अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा टूटी फूटी। इस मिठाई को और भी टेम्पटिंग बनाने के लिए ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। टूटी फूटी मार्केट में आपको ईज़िली मिल जाएगी। अगर आप चाहें तो अपनी पसंद के इसमें कोई भी ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं चॉप करके, या फिर आप इसे बिना ड्राई फ्रूट्स के भी बना सकते हैं। अब हम टूटी फूटी को भी अच्छे से मिला लेंगे मिक्सचर के साथ में, और ये मिक्सचर हमारा तैयार हो चुका है मिठाई बनाने के लिए। और ये हल्का सा ठंडा भी हो गया है। अब हम मिठाई को बनाना शुरू करेंगे। हमें इसे इतना ठंडा करना है कि हाथों से हम इसे टच कर सकें। थोड़ा सा हाथों में हम पानी अप्लाई कर लेंगे, इससे मिक्सचर हमारे हाथों में नहीं चिपकेगा। थोड़ा सा हम मिक्सचर लेंगे हाथों में, इसे लड्डू की तरह दबाते हुए हम गोल कर लेंगे। जिस तरह से हम मोतीचूर के लड्डू बनाते हैं उसी तरह से हमें इसके भी लड्डू बना के तैयार कर लेने हैं। और ये हमारा एक खूबसूरत सा लड्डू बन के तैयार हो चुका है। सेम प्रोसेस से हम सारे ही लड्डू बना के तैयार कर लेंगे।
अगर आप चाहें तो इसकी बर्फ़ी भी जमा सकते हैं। इसकी बर्फ़ी भी बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हो जाती है। हमने जो इसमें कंडेंस मिल्क का इस्तेमाल किया, इससे इस लड्डू में मावे जैसा टेस्ट और टेक्सचर आता है। अगर आप चाहें तो इस मिठाई को फ्रेश मावे से भी बना सकते हैं, उससे भी ये मिठाई बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हो जाती है। ये मिठाई खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यम्मी होती है और बनाने में तो बहुत ही ज़्यादा आसान है। और ये लीजिए, हमने सारे ही लड्डू को बना के तैयार कर लिया है। अब हम इनकी प्लेटिंग कर लेंगे और ये बहुत ही मज़ेदार टेस्टी हेल्दी लड्डू बन के तैयार हैं खाने के लिए। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा, शेयर कीजिएगा। ना पसंद आया हो तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। और साथ ही मुझे कमेंट करके ये ज़रूर बताएं कि मुझे आपके लिए आगे कौन सी नई रेसिपी बनानी है।
और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिएगा। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.